Hi guys, welcome back to Unexplored Literature. इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं आपका SEC course Personality Development And Communication. तो इसके फर्स्ट यूनिट इस वीडियो में हम कवर करेंगे, लास्ट तक बने रहिएगा ताकि आप किसी भी पार्ट को मिस ना करें। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ पहले वो भी कर लीजिए। We are very near to twenty K, तो वो भी जल्दी से करवा दीजिए। All right, so without wasting much of your time let's start the video. बात करें इसके सिलेबस की तो फर्स्ट यूनिट में हमारा है introduction, need for communication, process of communication, written and verbal communication, visual communication, signs, signal and symbols, silence as a mode of intercultural, intercultural, intracultural, cross-cultural and international communication, communication through questionnaires, business letters, electronic communications. तो ये सारे टॉपिक्स आपके आएंगे फर्स्ट यूनिट के अंदर। इस यूनिट में हम पूरा ये जो सिलेबस है कवर कर लेंगे। इसके लिए आपको किसी और वीडियो या फिर टॉपिक, बुक, किसी भी चीज को रेफर करने की जरूरत नहीं है। All right, so let's start the video. हमारा सबसे पहला टॉपिक है communication. communication का मतलब होता है हिंदी में बातचीत। तो इस डेफिनेशन को छोड़ के थोड़ा सा मैं आपको जनरल टर्म्स में बताऊं तो communication का मतलब है कि मैं आपको कुछ बोल रही हूँ, आप उसको अपने दिमाग में प्रोसेस कर रहे हैं और फिर आप उस बात को समझ जा रहे हैं, क्योंकि आपका और मेरा लैंग्वेज सेम है और हम दोनों सेम लैंग्वेज को समझ पाते हैं। तो ये प्रॉपर होता है हमारा communication. थोड़ा सा डेफिनेशन को देखते हुए हम बात करें तो communication is the process of exchanging information, ideas, thoughts और फीलिंग्स बिटवीन इंडिविजुअल्स और ग्रुप्स। कि जब दो लोगों के बीच या फिर ग्रुप के बीच बातचीत हो, मतलब कि उनके आइडियाज, थॉट्स, फीलिंग्स ट्रांसफर हो, उसको हम communication बोलेंगे। तो यहाँ पे क्या होता है, एक सेंडर होता है। यहाँ पे मैं सेंडर हूँ, मैं अपनी बात बोल रही हूँ और आप लोग जो है वो है रिसीवर। आप लोग मेरी बात सुनकर उस मैसेज को इंटरप्रेट कर रहे हैं और समझ रहे हैं कि what I am saying और मैं क्या मैसेज देना चाहती हूँ। तो इस तरीके से हमारा जो पूरा communication है वो हो जाता है। Then is effective communication requires that the message is clear, the medium is appropriate and the receiver understand the message is intended. तो यहाँ पे ये भी बहुत ज़रूरी है कि जो हमारा मैसेज है ना वो बड़ा क्लियर होना चाहिए। कि मैं आपको एक डेफिनेशन बता रही हूँ तो मेरा मेन मकसद होना चाहिए कि आपका वो डेफिनेशन क्लियर हो, ना कि यहाँ वहाँ की बातें। Then is medium, कि जो प्रोसेस मैं यूज़ कर रही हूँ, मैं किस तरीके से रिकॉर्ड कर रही हूँ इस वीडियो को, किस सोर्स का यूज़ कर रही हूँ, वो भी अच्छा होना चाहिए ताकि मेरी आवाज़ क्लियर जा सके आप लोगों तक और आप इस चीज़ को समझ सके कि what I want to say. और जो मैसेज मैं देना चाहती हूँ वो भी आप मिस इंटरप्रेट ना करें, मतलब कि मैंने कुछ बोला और आप उसको गलत तरीके से ले जा रहे हैं and you people are considering कि यार ये तो पता नहीं क्या बोल के चली गई। तो ऐसा नहीं होता है, you have to think on that context only. आप जब उस तरीके से सोचेंगे तभी आप उस चीज़ को समझ पाएंगे कि वो एक्चुअल में इंसान क्या कहना चाहता है। ऑल राइट, तो ये है पूरा डेफिनेशन communication का।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि यार अच्छा भला गुफाओं में रहते थे, फल पत्ते ऐसा तोड़ के खाते थे आराम से, ये भाषा वाषा बनाने का क्या जरूरत पड़ा, वाई वी पीपल सेटल्ड, हमने घर बनाने क्यों शुरू करे, क्या सारी चीजें हुई। तो यहाँ पे एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज आता है communication का भी, कि जरूरत क्या पड़ी हमें लैंग्वेज की, communication की। तो इसका कुछ इंपॉर्टेंट फैक्टर्स मैंने यहाँ पे दिए हैं। तो first one is facilitate understanding, कि जब हमारी भाषा सेम है तो हमारी communication अच्छे से हो पाती है, तो अगर अच्छी communication होगी तो हमारी अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी। फिर है बिल्ड्स रिलेशनशिप, कि हमारे जो रिश्ते नाते हैं वो अच्छे से बिल्डअप हो पाएंगे अगर हमारी communication ढंग से होती है तो। कई बार हम बोलते हैं ना मिसकम्युनिकेशन हो गया था, तो मिसकम्युनिकेशन से लड़ाइयाँ हो जाती हैं। तो वही चीज़ है कि अगर communication सही तरीके से होगा तो रिलेशनशिप्स भी बिल्ड होंगे। देन इज एनेबल्स कोलैबोरेशन, कि आप अपना टीम वर्क कर सकते हैं, ग्रुप सेटिंग्स कर सकते हैं, ताकि आप जो अपना पूरा कोऑर्डिनेशन है वो बना सकें, तो वो भी communication से ही होगा। Then is promotes learning and knowledge sharing, कि आप अपनी नॉलेज भी तभी शेयर कर पाएंगे जब आपके पास communication का कुछ जरिया होगा। अब मुझे कुछ आता था, आप लोगों को भी कुछ आता है, लेकिन आपके पास कुछ डाउट आया और I am solving that doubt, वो डाउट कैसे सोल्व हो पा रहा है? क्योंकि मेरे पास एक ऐसा डिवाइस है, मेरे पास एक ऐसा मीडियम है और आप लोगों के पास भी वो लैंग्वेज है जो कि मुझे आती है। तो जब हम सारी चीज़ों को सेटिस्फाई कर पा रहे हैं, इन सारे फैक्टर्स को जब हम सेटिस्फाई कर पा रहे हैं, तभी हमारे communication पॉसिबल हो पाता है। Then is support decision making, कि जब हमारा communication ढंग से हो पाएगा तो हम अपने फैसले भी ढंग से ले पाएंगे। Last one is enhances productivity. एक तो मैं आपको साइन लैंग्वेज में बताऊं कि देखो ऐसा पूरा मैं एक्सप्लेन करूं तो वो बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग है। वो अलग बात है कि few people talk in sign languages, तो वो तो एक अलग चीज़ है, लेकिन अगर हम पूरा रेगुलर सारी चीज़ें साइन लैंग्वेज में होने लग जाए या फिर you know इशारों में मैं आपको सारी चीज़ें बताऊं तो काफ़ी थोड़ा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है ये सारा जो भी प्रोसीजर रहेगा वो। ऑलराइट, तो ये है नीड ऑफ communication के बारे में। अब बात की जाए प्रोसेस ऑफ communication की, तो सबसे पहला होता है सोर्स या फिर सेंडर, जो आदमी मैसेज को ऐसा ट्रांसफर करता है। जो मैं बोल रही हूँ I am the sender. Then is encoding, कि जब उन सारे जो मैसेज है उसको अच्छे से कम्युनिकेबल फॉर्म में ट्रांसफर किया जाता है by choosing right word, symbol, gestures, कि मैं किस तरीके के वर्ड्स को सेलेक्ट कर रही हूँ आपको समझाने के लिए, तो वो सारा चीज़ इसमें आएगा। देन इज मैसेज, कि एक्चुअल में मेरे वर्ड्स क्या हैं, क्या मेरा मैसेज है, वर्बल है, नॉन वर्बल है, रिटन है, ये सारे डिफरेंसेस हम देखेंगे कि वर्बल क्या होता है, नॉन वर्बल क्या होता है, उसका आप टेंशन मत लीजिए। तो ये हो गया आपका मैसेज। देन इज चैनल, कि यहाँ पे मीडियम क्या है, तो यहाँ पे हम मीडियम मान सकते हैं यूट्यूब को या फिर कहें सोशल मीडिया, तो जो भी प्लेटफॉर्म है जिससे भी आप मुझे देख पा रहे हैं, so that is the medium कि जिस के थ्रू आपका और मेरा पूरा जो कॉन्वर्सेशन है वो पॉसिबल हो पा रहा है। फिर उसके बाद आता है रिसीवर, कि जो सेंडर मैसेज सेंड कर रहा है उसे जो भी आदमी रिसीव करेगा उसे हम रिसीवर बोलेंगे। फिर वो रिसीवर इस मैसेज को डिकोड करेगा कि भाई जो ये सेंडर है वो कहना क्या चाहता है।
देन फिर वो अपना फीडबैक देगा। अगर कोई भी नॉइस इंटरफेरेंस होगा, मतलब कि कोई भी परेशानी होगी इस वॉइस नोट को भेजते वक्त, मैं आपको ये वीडियो रिकॉर्ड करके दे रही हूँ, इसके बीच अगर कोई नेटवर्क लैग होता है या फिर जो भी प्रॉब्लम्स आती हैं उसे हम नॉइस बोलेंगे। देन इज कॉन्टेक्स्ट, कि मेरा इन्वायरमेंट क्या है, सिचुएशन क्या है, मैंने किस सिचुएशन में क्या बात बोली है, आपको वो भी रिलेट करना होता है कि मैंने किस कॉन्टेक्स्ट में वो बात कही है। अगर आप न्यूट्रली उस सारी चीज़ को लेंगे फिर वो आपको गलत ही साउंड करेगा। ऑलराइट, तो ये सारी चीज़ों का आपको ध्यान रखना होता है ड्यूरिंग द कॉन्वर्सेशन। फिर ये जो communication होता है वो तीन टाइप का है, verbal, non verbal and visual. तो सबसे पहले आता है वर्बल communication. तो वर्बल communication में या तो आप बोलकर कोई मैसेज डिलीवर कर सकते हैं या फिर लिखकर। तो ये दो तरीके होते हैं वर्बल communication के, और ये सबसे कॉमन और डायरेक्ट मेथड है communication का, जहां पे हम अपनी आइडियाज को, थॉट्स को, फीलिंग्स को शेयर करते हैं। यहाँ पे ऑरल communication में आप फेस टू फेस बात कर सकते हैं, टेलीफोन से बात कर सकते हैं, मीटिंग से बात कर सकते हैं, मीटिंग में बात कर सकते हैं, या फिर किसी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा। तो ये सारे आपके रहेंगे ऑरल communication के methods. Then is written communication. Written communicate आप कैसे करते हैं कि आप लेटर्स लिख दें किसी को, आप मेमोयर्स लिख दें, ईमेल्स लिख दें, रिपोर्ट, टेक्स्ट मैसेज, चैट्स, ये सारी चीजें आपकी आएंगी रिटन communication के अंदर। अब ये जो पूरा हम प्रोसेस कर रहे हैं इसके फायदे क्या हैं? तो मैंने आपको पहले भी बताया कि क्लैरिटी आएगी, रिलेशनशिप बिल्ड होगी आपकी, एजुकेशन और लर्निंग में हेल्पफुल होगा, कॉन्फ्लिक्ट का आपका जो भी प्रॉब्लम था वो सारा सॉल्व हो जाएगा क्योंकि आप डायरेक्टली अपना मैसेज कन्वे कर पाएंगे। Then the next type is non verbal communication. Non verbal communication का मतलब है कि ना तो कुछ लिखना है ना कुछ बोलना है, पर अपनी फीलिंग्स को, थॉट्स को, आइडियाज को शेयर करना है। तो यहाँ पे आप अपने बिहेवियर से, जेस्चर से, अपने चेहरे के एक्सप्रेशन से, आपकी बॉडी लैंग्वेज से, विजुअल से, इन सारी चीज़ों से अपनी सारी ये चीज़ हैं जो इनको कम्युनिकेट कर सकते हैं। तो इसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के क्या मेथड्स हैं। सबसे पहला है बॉडी लैंग्वेज। तो इसमें आप अपना फेशियल एक्सप्रेशन, मतलब आपने कुछ बात कही और उसके बाद के कहने के बाद जो मेरा फेशियल एक्सप्रेशन होगा आपको उससे पता चल जाएगा कि भाई इनका कैसा मूड है, क्या ये इस बात पे एग्री करती हैं, नहीं करती हैं, या फिर इनको बिल्कुल डिस्गस्टिंग लग रहा है। तो उस तरीके से आप अपने जो communication है उसको बता सकते हैं। देन इज आई कॉन्टेक्ट, कि अगर आप किसी को आंख में आंख डाल के बात कर रहे हैं मतलब यू आर कॉन्फिडेंट और आप कंफर्टेबल फील कर रहे हैं। वहीं अगर आप नजरें चुराएंगे या तो आप कॉन्फिडेंट नहीं है या फिर आप कंफर्टेबल नहीं है। तो ये सारी चीजें भी शो होती हैं आपकी बॉडी लैंग्वेज, आई कॉन्टेक्ट से। देन इज पर्सनल स्पेस, कि आप कितना पास खड़े हैं किसी आदमी के उससे बात करते वक्त। तो अगर आप बहुत पास खड़े हैं या फिर बड़ा ही ऐसा हाथ में हाथ डाल के बैठे हैं, इसका मतलब है कि आप उस इंसान के साथ कंफर्टेबल हैं, वो आपका दोस्त, फैमिली मेम्बर, फ्रेंड जो भी है, तो आप उसके साथ बड़ा ही कंफर्टेबल है और अपनी बातों को अच्छे से शेयर कर पाएंगे। लेकिन ऑन द अदर हैंड अगर कोई फॉर्मल मीटिंग है तो आप एक दूसरे के पास पास नहीं बैठते हैं, आप दूर बैठते हैं और एक डिस्टेंस मेंटेन होता है। So that is also a sign of non verbal communication. फिर आता है हैप्टिक्स।
हैप्टिक्स का मतलब है कि आप टच के थ्रू बताएंगे कि किस तरीके से आपको फील हुआ, जैसे कि आप हग से बता सकते हैं या फिर आप पैट कर सकते हैं, हैंडशेक, तो ये सारी चीज़ें भी कन्वे करती हैं वार्मथ को, सपोर्ट को, dominance. So this all things are share through this handshake या फिर टच वाला जो कॉन्सेप्ट है उससे। फिर है वोकलिक्स या फिर पैरा लैंग्वेजेस। तो यहाँ पे फिर आपका बोलने का तरीका कैसा है, टोन कैसी है, पिच कैसा है, वो भी बड़ा मायने रखता है। फिर लास्ट आता है अपीयरेंसेस, कि आप दिखते कैसे हैं, मतलब कि आपका कैसा लुक है, आपके कपड़े कैसे हैं, वो भी बहुत ज़्यादा बयां करते हैं आपके बारे में। फिर ये जो नॉन वर्बल communication है उसके क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान है। तो देखो, फ़ायदे तो सबके सेम रहेंगे कि आप अच्छे से कम्युनिकेट कर पाते हैं, एक्सप्रेस कर पाते हैं अपने इमोशंस को, मैसेज अच्छे से डिलीवर हो जाता है, रिलेशनशिप बिल्ड होती है, कॉन्वर्सेशन रेगुलेट हो जाता है, कल्चरल सिग्निफिकेंस है। लेकिन डिसएडवांटेजेस आपको थोड़ा ध्यान से लिखने होते हैं। तो यहाँ पर डिसएडवांटेजेस हैं कि भैया कल्चरल डिफरेंसेस हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, वेस्टर्न कंट्रीज में हग करने का बड़ा ही ऐसा कॉमन सा कल्चर है, लेकिन हमारे यहाँ पे जनरली लोग हग नहीं करते हैं। हमारे में हैंडशेक भी मतलब ठीक है, दूर से ही राम राम टाइप चीज़ें रहती है हमारे यहाँ पे। तो वो चीज़ें अलग अलग कल्चर में इट वेरीज। तो आप ये नहीं कह सकते कि वेस्टर्न लोग तो गलत है या फिर उनका कुछ you know हमारा ट्रेडिशन गलत है, वो कल्चर टू कल्चर डिफर करता है। Then is mixed messages. तो मिक्स्ड मैसेजेस का मतलब है कि आप कहना नहीं चाहते थे, मतलब कि आपके टोन में लग रहा है कि आप गुस्सा है, पर आप एक्चुअल में गुस्सा नहीं है। फॉर एग्जाम्पल मी, मैं अगर नॉर्मली भी बात करती हूँ तो लोगों को लगता है कि गुस्से में बात कर रही है। तो वो सारी चीज़ें हैं कि मेरा वो इंटेंशन नहीं होता, but that is presented to people. तो वो मिक्स्ड मैसेजेस में आ सकता है। Then is unconscious signals, कि आप नहीं बोलना चाहते तो वही वाली बात आ जाएगी कि आपका सिग्नल कुछ और ही गया सामने वाले में कि यार ये तो बड़ी रूड है, लेकिन हो सकता है मैं बड़ी इंट्रोवर्ट हूँ, उस मामले में मुझे आपसे बात ही करना नहीं आता उस ढंग से जिससे आप एक्सपेक्ट कर रहे थे। So this are advantages and disadvantages of non verbal communication. इसके बाद आता है थर्ड टाइप, Visual communication. तो Visual communication का मतलब होता है कि आप इमेजेस, सिंबल्स, चार्ट या फिर विजुअल एड्स के द्वारा अपना आइडिया, इंफॉर्मेशन या फिर मैसेज को कन्वे कर रहे हैं। यहाँ पे इमेजेस हो सकती हैं, photograph, graphics, chart, graph, map, video, animation, ये सारी चीजें, या फिर टेक्स्ट का डिजाइन। जैसे कि हम बोल्ड कर देते हैं कई बार टेक्स्ट को, तो उसका मतलब है कि वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। देन इज कलर का यूज। तो कलर्स का भी बड़ा साइकोलॉजिकल इफेक्ट होता है आपके ऊपर। जैसे कि रेड कलर है, red colour is used you know बहुत सीरियस मैटर्स में। तो कई बार होता है, मतलब जब लोग अपना थंबनेल भी बनाते हैं ना, तो वो बड़ा ही कलर को सोच के बनाते हैं कि कौन सा जो कलर है वो लोगों को अट्रैक्ट करेगा। तो इस टाइप की चीज़ें बहुत होती हैं when we choose the colours thumbnail में, या फिर जो भी बैनर्स वगैरह बनते हैं, एडवर्टीजमेंट होती है, तो ये सारी चीज़ें काफ़ी काम आती हैं। बात करें इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस की, तो डिसएडवांटेजेस के ये हैं कि भाई मिस इंटरप्रेट कर सकता है कोई भी, आप कहना कुछ चाहते हैं किसी और को कुछ और ही समझ आ गया, या फिर ओवर रिलायंस है विजुअल्स के ऊपर कि कुछ जो दिख रहा है ज़रूरी नहीं आप वही कन्वे करना चाहते थे। Then is accessibility is issue कि हर इंसान के पास ये सारी चीज़ें एक्सेसिबल नहीं है। फिर कल्चरल सेंसिटिविटी भी आ सकता है। देन एडवांटेजेस आर कि इन्हेंस करता है आपकी अंडरस्टैंडिंग को, रिटेंशन बढ़ाता है, एंगेजमेंट बढ़ाता है, मेमोरी पावर आपकी बढ़ती है, लर्निंग फैसिलिटेट होती है, डिसीजन मेकिंग में आपको सपोर्ट करेगा। क्रॉस कल्चरल बैरियर्स हैं कि ज़रूरी नहीं है हर इंसान आपकी जो भाषा है उसको समझ पाए, लेकिन जो वीडियोस वगैरह हैं, एनिमेशन वगैरह है, उससे आप समझा सकते हैं। आपके जो इमोशंस हैं, बिहेवियर्स हैं, उसको आप अच्छे से एक्सप्लेन कर पाएंगे थ्रू दिस Visual communication. फिर एक और बड़ा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है इसका लैंग्वेज का या फिर कहीं communication का, वो होता है साइलेंस। जो साइलेंस है ना उसको हम बड़ा अंडरएस्टिमेट कर लेते हैं कि क्या साइलेंस हुआ तो मतलब communication थोड़ी है, लेकिन साइलेंस भी एक बहुत पावरफुल टूल है communication का। मतलब कि आपसे कोई कुछ पूछ रहा है लेकिन आप चुप हो गए, इसका मतलब या तो आप उसकी बात में इंटरेस्टेड नहीं है, या फिर आप उसको मतलब एग्री नहीं करते उसकी बात से, जो भी है, या फिर आप कंफर्टेबल नहीं है। तो बहुत सारी चीज़ें कन्वे कर सकते हैं आप अपनी साइलेंस से। तो इसके फंक्शन क्या है कि या तो आप बहुत सोच रहे हैं, रिफ्लेक्ट कर रहे हैं उस चीज़ के बारे में, या फिर आपके कंफर्ट को दिखा सकता है कि आप बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं हैं, या फिर आप बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल हैं कि आप आराम से बैठ के सुन रहे हैं बस। फिर agreement, consent, disapproval, control, conflict, respect, politeness, ये सारी चीज़ें शो हो सकती हैं, लेकिन डिपेंड करता है कि आपका कल्चर कैसा है। जैसे हमारा कल्चर क्या है, इंडियन कल्चर की मैं बात करूं कि अगर कोई बड़ा बोल रहा है तो हम बीच में नहीं टोकते हैं, हम बोलते हैं ना ऐसा कि बड़ों के बीच में मत बोलिए, तो वही चीज़ है कि हम चुप हो जाते हैं। इसका मतलब है कि हम अपनी रिस्पेक्ट शो कर रहे हैं उनको कि ऐसा आप बोलिए, आप बड़े हैं, तो इस तरीके से। लेकिन वही अगर किसी और कल्चर की हम बात करें तो मे बी वहां पे ऐसा ना हो। So this are all the functions of silence. तो क्रॉस कल्चर की भी हमने बात करी कि ईस्टर्न और वेस्टर्न वर्ल्ड में क्या होता है रिलेटेड टू साइलेंस। तो हमारे ईस्टर्न वर्ल्ड का तो मैंने बताया आपको, ईस्टर्न कल्चर्स में बड़ा ही रिस्पेक्ट का, सोशल हार्मनी का सिंबल माना जाता है साइलेंस को। और जापानीज कल्चर में जो साइलेंस है वो सिग्निफाई करता है अंडरस्टैंडिंग को, एग्रीमेंट को। और इंडियन कल्चर में ये डिग्निटी को मेंटेन करना, कॉन्फ्लिक्ट को अवॉइड करना, ऐसे ऐसे सिंबल्स को रिप्रेजेंट करता है। वहीं पे जो वेस्टर्न कल्चर है वहां पे साइलेंस का मतलब है कि आप या तो कंफर्टेबल नहीं है या फिर आप उसका जो communication है उसमें इंटरेस्टेड नहीं है। तो ये सारी चीजें शो करता है silence in western culture. So different different cultures के अकॉर्डिंग चीजों के मतलब चेंज हो जाते हैं, and that is also the case with silence. फिर नेक्स्ट टॉपिक आता है Communication through Questionnaires.
इसका मतलब है कि आपको कुछ इंफॉर्मेशन गैदर करनी है तो आप सीधा नहीं पूछ रहे किसी से। फॉर एग्जाम्पल कि आपको किसी का ऐसा सैलरी पूछना है या फिर क्या महीने का कितना कमाते हैं, तो आप उसे सीधा पूछेंगे कि भाई महीने का कितना कमाते हैं, तो वो नहीं बताएगा भाई, वो क्यों ही बताएगा आपको। So the person will say कि भाई अपना काम करो, I will not be telling you. लेकिन अगर आप थोड़े स्मार्ट होंगे तो आप क्या करेंगे, कुछ सर्वे टाइप करेंगे उसके साथ, कुछ क्वेश्चन से आप उसका जो सारा you know information आप निकलवाना चाहते थे वो आप निकलवा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपको एक चाय वाले जो होते हैं उनसे पूछना है कि आप कितना कमा लेते हैं महीने का, वो डायरेक्टली तो बताएंगे नहीं, तो आप उनसे बोल सकते हैं ऐसा कि भाई आपकी चीनी कितनी लग जाती है, ऐसा चाय पत्ती इतनी तो लग जाती होगी ना। तो इस तरीके से क्वेश्चन से आप कि अभी तो यार मार्केट कम ही चल रही है, तो फिर वो खुद ब खुद इंसान आपको थोड़ा सा बताएगा कि हाँ यार पाँच किलो चीनी तो लग ही जाती है। तो इस तरीके से आपको स्मार्ट क्वेश्चंस फ्रेम करने पड़ते हैं, तब जाके आप किसी से इंफॉर्मेशन निकलवा सकते हैं। तो इसका फंक्शन क्या होता है, गैदर करना इंफॉर्मेशन को, फीडबैक लेना, इवेल्युएट करना, रिसर्च और डेटा इवेल्युएशन में बड़ा ही काम आता है, और communication और एंगेजमेंट का भी एक इसका पर्पस है। तो ये था हमारा क्वेश्चनेयर के बारे में। Now the next thing is business letter writing. तो Business Letter Writing क्या होता है कि जब आप अपने काम काज के पर्पज से किसी के पास लेटर लिखते हैं, पत्र लिखते हैं, तो उसे हम Business Letter Writing बोलते हैं। तो ये कई टाइप का होता है, या तो आपको कुछ इंक्वायरी लेनी है कि भैया आपसे सामान मंगवाना है हमने, तो मैं आपको लेटर, वो स्कूल में नहीं लिखते थे हम कि ऐसा आपको अपने स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट के लिए सामान मंगवाना है, चार, अ, बैट्स, चार बॉल, ऐसा ऐसा कुछ, तो वो इंक्वायरी लेटर टाइप रहता है। फिर सेल्स का letter, complain letter, adjustment letter, resign आपको करना है, thank you letter, apology letter, ये सारे लेटर आपके आते हैं Business Letter Writing में। अब ये इंपॉर्टेंट नहीं था कि Business Letter Writing क्या होता है, ये आप सबको पता होगा, लेकिन इसका फॉर्मेट क्या होता है that is important for you. आपके एग्जाम में उस पर क्वेश्चन आ सकता है, so you have to learn that format. तो जब भी आप लेटर लिखेंगे सबसे पहले आएगा सेंडर्स एड्रेस की जो भेज रहा है उसका एड्रेस, फिर डेट लिखते हैं, देन इज रिसीवर एड्रेस। अगर आप एक ऐसा, आपकी कोई कंपनी वंपनी नहीं है, आप एक नॉर्मल इंसान है मेरी तरह, और आप किसी मैनेजर को लिख रहे हैं कि भैया हमारे यहाँ पे स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट में सामान पहुंचा देना, तो आप कैसे लिखेंगे? सबसे पहले लिखना सेंडर्स एड्रेस, मतलब तुम्हारा एड्रेस, उसके बाद आपकी आएगी डेट, जिस तारीख को आप ये भेज रहे हैं, देन इज रिसीवर एड्रेस। तो यहाँ पे आप लिखेंगे द मैनेजर, ये वाली कंपनी जो भी नाम है, फॉर एग्जाम्पल द मैनेजर, ठीक है, एक्स वाई जेड कंपनी, जो भी, फिर दिल्ली इंडिया, जो भी वो सारा एड्रेस लिखते हैं वो लिख देना। उसके बाद ग्रीटिंग्स करते हैं कि भाई नमस्कार सर मैडम, डियर सर मैम वो लिख देंगे आप। फिर आता है बॉडी कि this is in reference to ऐसा हमने वो मंगवाया था, तो ठीक है, आप वो डाल सकते हैं पूरा। या तो आपको रिटर्न करना है कुछ सामान की this is in reference to that order जो आपने कल परसों भेजा था, उसमें चार पांच टूटे हुए बैट और टेनिस ऐसे क्या बोलते हैं सर रैकेट आया है, तो ये सारी चीजें आप लिख सकते हैं। अगर स्टिल आपको नहीं लिखना आता तो I will make a separate video on that. तो आई होप वैसे तो आपको आता ही होगा, लेकिन फिर भी नहीं आ रहा है तो कमेंट कर देना, उसमें कोई इशू नहीं है। I can even, uh, you know tell you on Telegram also, तो उसमें हम ज़्यादा लोड नहीं लेंगे, वो आप मेरे को बता दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। Next thing is electronic communication. तो जब भी हम किसी भी यू नो इंटरनेट के माध्यम से अपना communication करते हैं उसे बोलते हैं Electronic Communication. वो टेलीफोन से हो सकता है, व्लॉग से हो सकता है, ब्लॉग से हो सकता है, जो भी आप मेथड यूज करते हैं, फैक्स से, ईमेल से, इंस्टाग्राम चैटिंग वेटिंग सबसे ये, ठीक है, जो भी इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से, social media, text, email, whatever, ठीक है, जो भी आप यूज कर रहे हैं वो सारा आएगा Electronic Communication के दायरे में। All right, so this was all about this video. I hope आपको समझ आया होगा। कोई भी क्वेश्चन, क्वेरी जो भी है उसे हम नेक्स्ट वीडियो में डील करेंगे। And also you can comment that in the comment box, उसका आंसर आपको वहां भी मिल जाएगा। All right, so I meet in next video. Till then take care, stay happy, stay healthy.